Hello friends, Saral astrology course की 71 क्लास में मैं bindu shangari आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको जानकारी देने वाली हूँ मंगल ग्रह की। मंगल ग्रह अगर तृतीय भाव या थर्ड हाउस में हो तो उसका क्या महत्व होता है, ऐसे व्यक्ति की विशेषताएं और स्वभाव कैसा होता है। वैदिक ज्योतिष में मंगल को साहस, ऊर्जा, शक्ति, पराक्रम, भूमि और शौर्य का कारक ग्रह माना जाता है। कुंडली में तीसरे स्थान पर बैठकर मंगल अगर शुभ स्थिति में हो, शुभ ग्रहों से दृष्ट हो, तो ऐसे व्यक्ति शूरवीर और प्रसिद्ध होते हैं। ऐसे व्यक्ति धैर्यवान और साहसी भी होते हैं। ये शारीरिक रूप से स्वस्थ और बुद्धिमान हो सकते हैं। मंगल की प्रबलता से व्यक्ति निडरता से अपने निर्णय ले सकता है। विपरीत परिस्थितियों में भी ऐसे व्यक्ति चुनौतियों को हर रूप में स्वीकार करते हैं, उन्हें मात भी देते हैं। मंगल की मजबूत स्थिति के कारण व्यक्ति के भाई बहन अपने कार्य क्षेत्र में काफ़ी उन्नति प्राप्त करते हैं। लेकिन कुंडली के तीसरे भाव में बैठे मंगल यदि कमज़ोर स्थिति में हों या बुरे ग्रहों से पीड़ित हों तो ऐसे व्यक्ति के लिए समस्याएं पैदा कर सकते हैं। इनके प्रभाव से व्यक्ति को किसी दुर्घटना का सामना करना पड़ सकता है। पीड़ित मंगल के कारण व्यक्ति के पारिवारिक जीवन में भी समस्याएं आ सकती हैं। जातक को शत्रुओं से पराजय, जमीन संबंधी विवाद, कर्ज आदि की समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। कुंडली में मंगल अगर तीसरे भाव में बैठकर पीड़ित हों तो व्यक्ति को रक्त संबंधी रोग, खुजली, रक्तचाप, ट्यूमर, फोड़े फुंसी, बुखार, कैंसर आदि दे सकते हैं। मंगल के ये उपाय आपके लिए लाभकारी सिद्ध हो सकते हैं। पहला उपाय, मंगलवार के दिन हनुमान चालीसा का पाठ करें। दूसरा उपाय, मंगलवार का व्रत करें। तीसरा उपाय, व्रत वाले दिन खाने में नमक का प्रयोग ना करें। चौथा उपाय, मसूर दाल, गुड़ और लाल कपड़े का दान किसी ज़रूरतमंद को मंगलवार के दिन दें। पांचवा उपाय, मंगलवार को मूंगा रत्न धारण करें। छठा उपाय, तांबे के बर्तन का उपयोग घर में और अपने कार्यस्थान पर ज़्यादा करें। सातवां उपाय, लाल रंग के फूल अपने घर के साउथ डायरेक्शन यानी कि दक्षिण दिशा में रखें। उम्मीद करती हूँ इन उपायों को करने से आपकी सभी परेशानियाँ अवश्य दूर हो जाएंगी। तो फ्रेंड्स, ये तो थी मेरी आज की क्लास। नेक्स्ट क्लास में आपको जानकारी दूंगी बुध ग्रह की। बुध ग्रह अगर कुंडली के तीसरे भाव में हो तो उसका क्या महत्व होता है, ऐसे व्यक्ति की विशेषताएं और स्वभाव कैसा होता है। मेरी इस क्लास को इतने अच्छे से सुनने के लिए मैं bindu shangari आप सभी का धन्यवाद करती हूँ।